ओम नमः शिवाय। मेरे YouTube CHANNEL देखने वाले सभी दर्शकों को मेरा प्यार भरा नमस्कार। आज मैं आपको एक तो नए साल की PREDICTION करूंगी, दूसरा मकर संक्रांति की करूंगी और पूरे साल की देश की जो अर्थव्यवस्था रहेगी और जो उतार चढ़ाव देश में आएंगे, क्या-क्या कार्य देश में अच्छा होगा और क्या-क्या हमारी जनता को सहना पड़ेगा। सबसे पहले जो हमारा ये साल शुरू हुआ है उसका जो योग बना था, पुष्य तो नक्षत्र था, सिंह राशि थी और व्याधि जिसे कहते हैं वो योग था। उसके अंदर जो ये योग होता है, वैद वाला योग जिसे व्याधि योग कहते हैं, इस योग में पूरा साल जो है उत्पात, दंगे, खून खराबा और देश की अर्थव्यवस्था को नुकसान पहुंचाने का कार्य। अब इसके अंदर कुछ आंदोलन जो चल रहे हैं उसके अंदर मैं इतना जरूर कहूंगी कि ट्रेनों को या सरकार की किसी संपत्ति को नुकसान ना पहुंचे और जो रेल ट्रैक्स हैं उनके ऊपर ये आंदोलन ना पहुंचे, जिससे कि हमारे कई जवान, कई व्यापारी हैं, उनके कार्य को काफ़ी नुकसान होगा। तो बाकी मेरा आपको यह कहने का है कि जो ये संक्रांति आ रही है, सूर्य संक्रांति, यह 14 जनवरी को मकर संक-, मकर संक्रांति के नाम से पहचानी जाती है। अब इसके अंदर उत्तरायण सूर्य जो ये मकर राशि में आ रहा है, इसका एक तो मकर राशि में बृहस्पति नीच का चल रहा है, उसके बाद यह बृहस्पति 17 जनवरी को अस्त हो जाएगा और 7 जनवरी को शनि अस्त हो जाएगा और शुक्र पहले ही अस्त चल रहा है। तो इसके अंदर जो होता है शुभ कार्य नहीं होते। जब देव गुरु बृहस्पति अस्त हो जाएं तो हमारे शुभ कार्य नहीं होते। और मैं इसके अंदर हर दर्शक को एक, अ, मतलब निवेदन करूंगी कि इसमें कोई घबराने की बात नहीं है कि बृहस्पति अस्त हो रहा है या शनि अस्त हो रहा है या शुक्र अस्त हो रहा है। ये तो जो जो सूर्य के नजदीक आते हैं ग्रह वह अस्त होते हैं।
और अखंड मंथन के CHANNEL पे मैंने आज से छः महीने पहले ये PREDICTION की थी कि 10-11 फरवरी को जो है कि सात ग्रह एक राशि में प्रवेश करेंगे और काल सर्प योग बनेगा। और पिछले साल जो ये काल सर्प योग बना था, मिथुन राशि में बना था। अब की बार ये बन रहा है मकर राशि में। तो मकर राशि के अंदर ये छह ग्रह इकट्ठे होंगे, एक मंगल अलग होगा और राहु केतु के बीच में ये सारे ग्रह होंगे। और ये काल सर्प योग अगर हम देश की कुंडली में देखें तो उसके भाग्य स्थान में बनता है। तो मेरे को ऐसे लगता है कि जो ये साल चलेगा, यह उत्पात, लड़ाई झगड़े, आंदोलन और बच्चों की शिक्षा में हानि और लोगों को अपने कार्य व्यवसाय में हानि, क्योंकि देखिए देश की कुंडली में यह भाग्य में बन रहा है, जिसका मकर लगन है उसके लगन के अंदर काल सर्प योग बन रहा है। किसी के बारहवें घर से काल सर्प योग बनेगा, किसी के चौथे घर से काल सर्प योग बनेगा। तो जिसके जैसे जैसे लगन होंगे उसके हिसाब से उनका काल सर्प योग देखा जाएगा और उनको उसी प्रकार का आ, वो मिलेगा, फल मिलेगा। और जो आज बहुत से ASTROLOGER आके बता रहे हैं कि पांच ग्रहों की युति बनने वाली है, छह ग्रहों की युति बनने वाली है, यह अखंड मंथन के CHANNEL के द्वारा अगर आप छह महीने पहले की वीडियो देखेंगे मेरी, तो उसके अंदर छह महीने पहले ही यह PREDICTION कर दी गई थी कि अभी बना है पिछले साल मिथुन के अंदर का, काल सर्प योग, और अगले साल जो 2021 की फरवरी आएगी, 10-11 फरवरी, उसके अंदर आ, मकर राशि में यह योग बन रहा है। अब मकर राशि में जब यह योग बन रहा है, चंद्रमा क्योंकि ढाई दिन एक राशि पे रहता है, तो इसीलिए मैंने आपको 10 और 11 फरवरी बोली है। तो क्योंकि चंद्रमा यहां से जाएगा निकल, कुंभ में आ जाएगा, तो काल सर्प तो तब भी बना रहेगा। तो इस काल सर्प योग का मैंने आपको फल बता दिया है कि देश के लिए क्या होगा, और जिसकी जो कुंडली है उस कुंडली के हिसाब से मैं आपको बता रही हूं कि आपका जो लगन बनता होगा आपका उस हिसाब से काल सर्प योग का योग बनेगा और आपको वैसा ही फल मिलेगा। और इसके अंदर ग्रह नक्षत्र भी जो होते हैं उनका भी बहुत बड़ा यो, योगदान होता है। जब जो ग्रह जिसके नक्षत्र में होगा, अगर वो आपका जन्म का उस समय नहीं है तो आपको उतना बुरा या उतना अच्छा फल नहीं मिलेगा। और अगर आपको दशा और अंतर प्रत्यंतर भी उसकी नहीं चल रही तो भी आपको उसका फल नहीं मिलेगा। तो मेरा आप सबसे एक ही निवेदन है कि आप इस चीज से घबराएं ना, क्योंकि अखंड मंथन आपको बार-बार सचेत करता है और आपको आगाह करता है कि ऐसे ऐसे ग्रहों की युति बन रही है। अगर उन युतियों को आप अपने आचार्य को या अपने जो आपके कुल पुरोहित हैं, पंडित हैं आपके, तो आप उनको दिखा के इसका उपाय कर सकते हैं। क्योंकि काल सर्प योग के अंदर जब सारे ग्रह आ जाते हैं राहु केतु की चपेट में, तो वहां पे कुछ ना कुछ अनहोनी घटनाएं अवश्य होती हैं। अब कई लोग बताते हैं प्लूटो के बारे में, नेपच्यून के बारे में, हर्षल के बारे में, ये भी ग्रह हैं, लेकिन जब आजकल प्लूटो जो है वह मकर राशि में कर रहा है और मंगल का यह कार्य करता है। तो अब इसके अंदर कई लोग बोलते हैं कि भूकंप नहीं आएंगे, कई लोग बोलते हैं भूकंप आएंगे, लेकिन मैं आपको अपने CHANNEL के द्वारा यह बताना चाहती हूँ कि भूकंप के झटके भी आएंगे, आगजनी भी होगी और कई जगह खून खराबे भी होंगे। और यह होंगे तो हंड्रेड परसेंट होंगे। यह मैं कुंडली के और ग्रहों के हिसाब से नहीं बता रही, यह एक इंट्यूशन और सिक्स सेंस जिसको कि दिव्य दृष्टि कहते हैं या अदृश्य शक्ति जो बताती है, ये मैं आपको उसके हिसाब से बता रही हूँ, क्योंकि सारी ग्रहों की शक्ति अदृश्य शक्ति के पास होती है और नौ ग्रह भी उसी के हाथ में होते हैं। और अगर हम कर्म अच्छे करते हैं तो यह जो अदृश्य शक्ति होती है ये सब देखती हैं कि कौन क्या कर्म कर रहा है, उसको उसका फल देती हैं। और अदृश्य शक्तियों का कहना है कि कर्म तू करता जा और फल की चिंता मत कर, फल देना मेरा काम है। ग्रह अपनी जगह काम करते हैं, अदृश्य शक्तियां अपनी जगह काम करती हैं, दान पुण्य करना अपनी जगह काम करता है। तो जो यह शुक्र, शनि और बृहस्पति अस्त की मैंने आपको डेट बताई है, तो इनके उदय की भी मैं आपको डेट बता देती हूँ कि जो शनि है वह तेरह फरवरी को उदय होगा और बृहस्पति जो है वह भी तेरह फरवरी को उदय होगा और शुक्र जो है वह जाके मई में उदय होगा। लेकिन इससे पहले कोई भी शुभ कार्य हम नहीं कर सकते और कोई भी शुभ कार्य इसके अंदर करना वर्जित है। और इसमें कुछ कुछ समय अच्छा आता है, जैसे मास की शिवरात्रि, बसंत पंचमी, ऐसे कुछ मुहूर्त होते हैं जिनके अंदर हम कार्य कर सकते हैं। और अगर आपको कोई छोटा सा कार्य करना है तो उसको आप अभिजीत नक्षत्र में कर सकते हैं। पौने बारह बजे से लेके प्रतिदिन पौने बारह बजे से लेके सवा बारह बजे के बीच में एक अभिजीत नक्षत्र शुभ मुहूर्त माना जाता है। उसके अंदर अगर आपका कोई छोटा सा कार्य है तो आप उसे कर सकते हैं।
बाकी जो आ, साल की व्याधि का योग बना है उसके अंदर बेमौसम बहुत बरसात होगी, बाढ़ होगी और भूकंप के छोटे नहीं बड़े बड़े भी झटके आ सकते हैं, इसकी पक्की संभावना बनती है। दूसरी बात, आ, ये जो उत्पात और झगड़े हैं यह अचानक होंगे, क्योंकि प्लूटो जो है वह मकर राशि में उच्च का होके बैठा है। इसके जो परिणाम होंगे वह आपको मालूम भी नहीं होगा कि आप सोच भी नहीं सकते कि ऐसी ऐसी घटनाएं होंगी। और मैं आपको सिर्फ इतना ही बताना चाहती हूँ, हमें किसी भी कार्य के अंदर दखल अंदाजी नहीं करनी चाहिए। जो कार्य सरकार के नियम के द्वारा बने हुए हैं हमें उन नियमों का उल्लंघन नहीं करना चाहिए। हमें अपने बच्चों को, अपने परिवार के सदस्यों को ये समझा के रखना चाहिए कि हमें किसी भी ऐसी आपदा के अंदर नहीं कूदना जिसका परिणाम हमें बाद में भुगतना पड़े। परिणाम तो भुगतना पड़ेगा, किसी को पहले किसी को बाद में। और जो ग्रहों की चाल चल रही है, जो मैंने आपको बताया है, मंगल मेष राशि में है, शनि मकर राशि में है और बृहस्पति भी मकर राशि में है। तो इस प्रकार जो बड़े-बड़े ग्रहों का योग है वह देश के लिए मुझे आगे की घटनाओं में कुछ समय के लिए उत्पात नजर आता है। तो मेरा आप सबसे यही निवेदन है कि आप इन घटनाओं से दूर रहें और जो भी कार्य हैं अपना सोच समझ के करें। तो इसके लिए मेरी आप सबसे यही विनती है कि आप लोग देश के साथ सहयोग करें और देश की संपत्ति का कोई भी नुकसान ना करें। और मेरी जो अगली वीडियो होगी वह मकर संक्रांति के बाद की होगी कि जब उत्तरायण सूर्य आ जाएंगे और उसके बाद जो फरवरी का महीना है वह कैसा जाएगा। तो तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद। आप और आपका परिवार सुखी रहे, यही हमारी आपसे दुआ है। और आप देश के लिए अच्छे से अच्छा कार्य करते रहे। ओम नमः शिवाय। मेरा कॉन्टैक्ट नंबर है nine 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 three three eight three double six. जो मेरे से संपर्क करना चाहे वह 10 बजे से लेके 4 बजे तक मेरे से कांटेक्ट करके अपनी जन्म पत्रिका विवरण करवा सकते हैं। नमस्कार।